Radhe Radhe. Welcome to OjasAstroJyot और मैं ओजस्विनी शर्मा आप सभी दर्शकों का स्वागत करती हूँ। ये वाला जो वीडियो है ना, ये बुक रीडिंग तो नहीं है। I know आप लोग बहुत बेसब्री से इंतजार कर रहे हो नेक्स्ट चैप्टर का, रिचुअल्स ऑफ हैप्पी सोल्स है, बट थोड़ी गले की हालत खस्ता है और आई थिंक मेरे गले को थोड़ी सी रेस्ट की रिक्वायरमेंट है, इसलिए मैंने कल भी कोई वीडियो अपलोड नहीं किया और मैं आज भी कोशिश करूंगी कि मैं थोड़ा रेस्ट कर लूं। अगर मेरा मन किया रीड करने का तो डेफिनेटली मैं रिकॉर्ड भी करूंगी और मैं अपलोड भी कर दूंगी। बट ये वाला जो वीडियो है ना, ये स्पेसिफिकली है वो इन्फॉर्मेशन देने के लिए जो हमारा वर्कशॉप कंडक्ट होने वाला है YANTRA का, ड्राइंग, YANTRA ड्राइंग का। तो ये जो दो दिन का वर्कशॉप है, आप करना चाह रहे हो, पहले आपको पता होना चाहिए आप क्यों अटेंड कर रहे हो। कोई भी काम करने से पहले ना नीड जानना बहुत ज़रूरी है कि आप क्यों कर रहे हो स्पेसिफिकली। हो सकता है कि एक 16 ईयर और 21 ईयर का जो पर्सन है उसकी रिक्वायरमेंट डिफरेंट है वर्कशॉप में आने की, और एक जो 50-55 ईयर ओल्ड पर्सन है उसकी रिक्वायरमेंट डिफरेंट है, या कोई जो साधक है वो किसी और पर्पज से आ रहा है, कोई आउट ऑफ क्यूरियोसिटी भी आ सकता है, क्योंकि ये एक ऐसा सेगमेंट है या एक ऐसा डोमेन है जहाँ पे अवेयरनेस नहीं है लोगों को। देखो, किसी भी साधना के ना चार चरण होते हैं। सबसे पहला पार्ट होता है मेडिटेशन का, दूसरे नंबर पे मंत्र चैंटिंग का आता है, तीसरे नंबर पे आता है यंत्र, चौथे पे आता है तंत्र। ठीक है, तो अब तंत्र को पहले समझना जरूरी है, यंत्र को पहले समझना जरूरी है कि यंत्र है क्या। आप जो बॉडी कैरी कर रहे हो ना, वो भी एक यंत्र है, ये मशीन है, भगवान ने बना के भेजा है। जब आप मेडिटेशन या पूजा करने के लिए बैठते हो तो आप यंत्र की फॉर्म में बैठते हो, आप अपनी डीटी को इवोक करते हो and then you start chanting. That's how a machine work, that's how आप अपने सूक्ष्म शरीर तक पहुंच पाते हो, या जीरो मेडिटेटिव, बेसिकली मेडिटेशन का पर्पस है जीरो, शून्य में पहुंचना, है ना, जीरो जीरो स्टेट पे जाना। तो जब हम ये ड्रॉ करेंगे ना, इसमें दो तीन चीजें हैं जो इंपॉर्टेंट है। पहली चीज, आपका इंटरेस्ट है YANTRA के अंदर या रेमेडियल आर्ट के अंदर या एस्ट्रोलॉजी के अंदर आपको इंटरेस्ट है, आपको एस्ट्रोलॉजिकल रेमेडीज करना है, या आप थोड़ा बहुत एस्ट्रोलॉजी जानते हो तो आप आ सकते हो, मोर देन वेलकम, आप अटेंड करिए, बिकॉज थोड़ा बहुत इन्फॉर्मेशन है, थोड़ा ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा यहाँ पे। ठीक है, आप परेशान रहते हो या आपको कुछ नया स्किल सीखना है तो भी आप ये वर्कशॉप ज्वाइन कर सकते हो, क्योंकि यहाँ पे सिर्फ ड्राइंग सिखाने के लिए तो बहुत सारे वीडियोस अवेलेबल हैं यार। आप किसी भी यूट्यूब चैनल पे सर्च करोगे ना how to draw any yantra, you will find n number of videos. But उसके बारे में बात करना कि वो एग्जैक्टली क्या है, किस किस पर्पस से यूज हो रहा है, वो आ, मुझे लगता है कि ऑनलाइन बहुत अच्छे से अवेलेबल नहीं है, बहुत ज़्यादा कुछ नहीं है। इवन डीजी सर ने भी बहुत बेसिक्स YANTRA बताया हुआ है। लोग वहाँ तक भी पहुँच जाए ना तो बहुत बड़ी बात है कि आपने पूरी यंत्र की बुक कवर कर ली, उन्होंने महाविद्या का मतलब देवियों की यंत्र बनाया हुआ है उसके अंदर। तो यहाँ पे हम जो कवर करने वाले हैं, हम एक ही यंत्र ही कवर करेंगे, श्री यंत्र, जिसमें कलरिंग का जो पार्ट है वो आप खुद चूज करोगे। कलर आप लेके आ सकते हो, कोई भी normal water colour, poster colour, acrylic colour, ठीक है। ऑनलाइन रहेगा, ओवर द जूम मीटिंग रहेगा, दो दिन का वर्कशॉप है और ये दो दिन के अंदर आपको रिकॉर्डिंग अवेलेबल कराई जाएगी अगर आप चाहोगे। लाइव है, मतलब कंप्लीट लाइव क्लासेस है। इफ यू वांट रिकॉर्डिंग तो आप रिकॉर्डिंग के लिए रिक्वेस्ट कर सकते हो। तो फर्स्ट डे में क्या रहेगा, फर्स्ट डे के अंदर हम बेसिक समझेंगे पहले कि यंत्र है क्या, यंत्र को हम क्यों यूज करते हैं, किस किस टाइप के यंत्र होते हैं, यंत्र टर्म कहाँ से आया, आ, क्योंकि तंत्र के जो आ, भगवान शिव ने तंत्र दिया है, राइट। तो यंत्र के बारे में भी जो आ, कहाँ से इंफॉर्मेशन मिला, किस तरीके से आप स्टार्ट कर सकते हो if you are a beginner, तो आप यंत्र को किस तरीके से यूज कर सकते हो, वहाँ पे हम डिस्कस करेंगे। हम एडवांस में नहीं जाएंगे, हम सिर्फ बिगनिंग पॉइंट ऑफ व्यू से ही बता रहे हैं अगर आप ऑल कंप्लीट बिगनर हो। दूसरी चीज़ कि जब हम रेमेडी करते हैं किसी भी सूर्य ग्रहण पे, चंद्र ग्रहण पे या अमावस, कोई भी दिन जब हम रेमेडी करते हैं, हम जो चूज करते हैं, तो रेमेडी करने के लिए हम जो यंत्र यूज कर रहे हैं, हम जो यंत्र बना रहे हैं, तो हमारा प्रोसीजर क्या होना चाहिए, हमको कलर किस बेसिस पे चूज करना है, ठीक है, और हमको वाइल ड्राइंग यंत्र किस मेंटल स्टेट से हमें वो ड्रॉ करना है, क्या हमें कोई चैंटिंग करनी है नहीं करनी है, हमारा फोकस कैसे होना चाहिए, और मेजरमेंट किस तरीके से लिया जाता है। कि आप अगर एक यंत्र बनाना सीख जाओगे तो ऑब्वियसली काफ़ी हद तक आपके लिए आसान हो जाएगा आगे के लिए भी, अगर आप यंत्र बनाना है, प्रैक्टिस करना है। अब हमने यंत्र बना लिया, अब यंत्र बनाने के बाद उसका करना क्या है, उसको कहाँ प्लेस करना है, उसको किस तरीके से यूटिलाइज करना है, उसका यूजेस क्या क्या है, हम वो डिस्कस करेंगे सेकेंड डे में। यूजेस के अलावा कलरिंग, आप वो कलरिंग का फॉलोअप होगा, मतलब आप खुद से कलर करोगे और आप फॉलो कर, फॉलो अप करने के लिए आप ग्रुप चैट, व्हाट्सएप का जो ग्रुप चैट है वो अटेंड करके उसमें आप अपना क्वेरीज डाल सकते हो, क्वेश्चंस डाल सकते हो। हम लोग एक फॉलो अप सेशन भी ले लेंगे आफ्टर दिस वर्कशॉप. पूजा कैसे करनी है, मतलब ये श्री यंत्र आपने स्थापित कैसे करना है, वो उसको एनर्जाइज कैसे करना है, आपको डीटी को इवोक कैसे करना है, वो हम डिस्कस करेंगे। तांत्रिक पॉइंट ऑफ व्यू से भी एग्जैक्टली एक कहाँ पे यूज़ होता है या ये इट्स एडवांस पार्ट यंत्र का जब हम इस्तेमाल करते हैं, हम जब डीटी की पूजा करते हैं तांत्रिक पॉइंट ऑफ व्यू, हम विग्रह को नहीं इस्तेमाल कर रहे हैं, राइट, हम वहाँ पे यंत्र को, डिवाइस को ही यूज़ कर रहे हैं। सो ये सारी चीज़ें हम इस वर्कशॉप में कवर करने वाले हैं। और इसके अलावा अगर आपका कुछ और ऐसा डाउट है जो मैंने इस वीडियो में कवर नहीं किया है, तो मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि आप डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे रखा है फॉर्म फिल कर फॉर्म के लिए, अगर आप बुक करना चाह रहे हो अभी आज और कल अगर आप बुकिंग कर लेते हो वर्कशॉप के लिए तो इट्स फोर नाइन्टी नाइन। अगर आप कंफर्म नहीं कर पाते हो, ऑफर अवेल नहीं करना चाहते हो, you want to take time to think about it, तो it's twenty one hundred, okay, for this workshop. So this is about the fees structure part. And confirmation के लिए और डिटेल्स चाहिए और कोई क्वेश्चंस हैं जो यहाँ पे वीडियो में कवर नहीं हुआ है, तो नीचे मोबाइल नंबर भी मेंशन है, ईमेल आईडी भी मेंशन है, वहाँ पे आप कनेक्ट कर सकते हो। बहुत इंटरेस्टिंग रहने वाला है, that's for sure. You will not regret कि मैंने क्यों अटेंड किया। That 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 is my promise, because I am into astrology, I am into healing and I am an artist. So ये कुछ ऐसा है आर्ट वाला जो पोर्शन है जो I it is God gifted, भगवान की तरफ से मुझे दिया गया है। So I think I can teach you more about how you can become more self aware apart from other things. Tantra में मैं अब ज़्यादा कुछ नहीं uh, किया है, बट ये है कि हाँ, I will invite some guest, I will try to invite somebody who can give you more insight on the tantric part. Alright, so that's all for today's video, and uh, next video में तो बुक रीडिंग सेशन ही होगा। <laughs> और कुछ भी इंफॉर्मेशन है, कंसल्टेशन के रिगार्डिंग इंफॉर्मेशन चाहिए तो भी आप कॉल करके कंफर्म कर सकते हैं। मैं नीचे कंसल्टेशन का फॉर्म भी डाल दूंगी, in case you want, you can go ahead and take the consultation booking as well. So till the next time, Radhe Radhe.